हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष द्वितीय प्रश्न पत्र बचपन एवं विकास के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर ट्वेंटी नाइन। तो दोस्तों, इसके पहले हम अधिगम का अर्थ, परिभाषा और अधिगम की प्रकृति एवं विशेषताओं के विषय में पढ़ चुके हैं। आज हम देखेंगे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। ये आपके सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। प्रगति एवं विकास का मूल आधार अधिगम ही है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें अधिगम यानी कि सीखना, जो प्रगति और विकास का मूल आधार है। जब तक व्यक्ति अधिगम नहीं करेगा, जब तक नई नई चीज़ें सीखेगा नहीं, जब तक ले उसके अंदर सीखने की इच्छा नहीं होगी, वो प्रगति और अपना विकास नहीं कर सकता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये प्रगति एवं विकास का जो मूल आधार है वो है अधिगम। अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जो उम्र भर चलती रहती है और पग पग पर मानव के व्यवहार का मार्गदर्शन एवं नियंत्रण करती है और यह प्रभावपूर्ण अधिगम तभी संभव है जब अधिगमकर्ता को उचित शैक्षिक वातावरण मिले। वैसे तो मनुष्य बिना शिक्षण के भी सीखता है, लेकिन उद्देश्य से युक्त अधिगम के लिए शिक्षण आवश्यक है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें कि अधिगम की, तो अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो उम्र भर चलती रहती है और पग पग पर मानव के व्यवहार का मार्गदर्शन करती है एवं नियंत्रण भी करती है। तो दोस्तों, अधिगम के माध्यम से हम केवल विकास करना नहीं सीखते, बल्कि जो एक तरह से हम कह सकते हैं अच्छी आदतों का निर्माण भी होता है। अधिगम के माध्यम से हम लोगों को देख करके अपने अंदर भी उन अच्छी आदतों का निर्माण करते हैं, अच्छे गुणों का निर्माण करते हैं और जो भी चीज़ें गलत होती हैं उसके लिए स्वयं पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते हैं। और प्रभावपूर्ण अधिगम तभी संभव है जब अधिगमकर्ता को उचित शैक्षिक वातावरण मिले। और वैसे तो मनुष्य बिना शिक्षण के भी सीखता है। दोस्तों, शिक्षण की बात करें तो मनुष्य बिना शिक्षण के भी सीखता है, लेकिन उद्देश्य से युक्त अधिगम अगर करना है तो शिक्षण आवश्यक है। अधिगम को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारक हैं: शिक्षार्थी से संबंधित कारक, शिक्षक से संबंधित कारक, पाठ्य वस्तु से संबंधित कारक और प्रक्रिया से संबंधित कारक। तो चलिए देखते हैं। और नंबर फाइव है इसमें वातावरण से संबंधित कारक। तो इसमें नंबर वन हम देखेंगे शिक्षार्थी से संबंधित कारक। शिक्षार्थी की तत्परता एवं इच्छा शक्ति शिक्षा अधिगम प्रक्रिया की सफलता की यह एक अनिवार्य शर्त है।
दोस्तों, अगर हम शिक्षार्थी की बात करें, शिक्षार्थी के जीवन में अधिगम का क्या महत्व, तो शिक्षार्थी की तत्परता और उसकी इच्छा शक्ति ये उसके अधिगम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कि सीखने वाले सीखने की इच्छा एवं तत्परता कितनी तीव्र है, उसी पर ये निर्भर करता है। दोस्तों, हम देखते हैं कि अपने क्लास में या अपने कक्षा में जो भी छात्र हैं उनकी व्यक्तिगत भिन्नता अलग-अलग है और उन उनके जो सीखने की रुचि है, उनकी जो क्षमता है वो अलग-अलग है, तो उसी के आधार पर ही वो सीखते हैं। जो उनके अंदर एक तरह से सीखने की इच्छा होगी, उनके अंदर जो तत्परता होगी, उसी व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर ही वो सीखते हैं। बालकों को नया ज्ञान देने से पूर्व यह आवश्यक है कि उनमें सीखने के प्रति इच्छा जिज्ञासा उत्पन्न की जाए। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें एक शिक्षक के शिक्षण कौशल की, तो ये एक शिक्षण कौशल ही है कि जिसके विधि से एक शिक्षक अपने क्लास में एक ऐसे वातावरण का निर्माण करता है जिसके माध्यम से बालकों में सीखने की इच्छा उत्पन्न होती है, सीखने के लिए उत्तेजना उत्पन्न होती है, सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न होती है। तो क्योंकि सीखने की इच्छा यदि बालक में है, वह नवीन एवं कठोर ज्ञान को भी आसानी से सीख सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें कठिन चीज़ें भी अगर बालक के अंदर सीखने की लालसा है, इच्छा है और जिज्ञासा है, तो वो इन चीज़ों को आसानी से सीख सकता है, चूँकि तत्परता ध्यान केंद्रित करने में सहायक होती है। और जो उसकी एक तरह से उत्तेजना होती है, तत्परता होती है उसके अंदर चीज़ों को सीखने की, तो वो उसका जो कंसंट्रेशन है, उसका जो ध्यान है, वो उसको एकाग्रचित करती है, जिसकी वजह से वो चीज़ों को जल्दी सीखता है। चूँकि तत्परता ध्यान केंद्रित करने में सहायक होती है, बालक में सीखने की इच्छा एवं तत्परता जितनी ही उच्च कोटि की होगी, अधिगम उतने ही उच्च कोटि का होगा। तो दोस्तों, इसीलिए हम देखते हैं जो बालक कंसंट्रेट करके पढ़ाई करते हैं, जो जिन बालकों में सीखने की इच्छा होती है, जिन जो बालक सीखने के लिए प्रेरित रहते हैं, वो बालक जल्दी सीखते हैं, उनका अधिगम जल्दी होता है। इसके विपरीत यदि तत्परता निम्न स्तर की होगी तो अधिगम भी निम्न स्तर का होगा, अर्थात अधिगम सही से नहीं होगा। और जिन देखते हैं जो बालक कक्षा में ध्यान से पढ़ते नहीं है, ध्यान उनका कहीं और होता है, तो कहीं ना कहीं उनकी जो तत्परता है अधिगम के प्रति वो निम्न स्तर की है और इसलिए उनका जो अधिगम होगा वो सही नहीं होगा, यानी कि वो भी निम्न स्तर का ही होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें, इसमें ए में हमने देखा था शिक्षार्थी की तत्परता में इच्छा शक्ति, और यहाँ पे देखिए बी में दिया हुआ है बुद्धि।
तो बी है आपका बुद्धि। शिक्षार्थी को प्रभावित करने वाले कारकों में बुद्धि भी महत्वपूर्ण है। तीव्र बुद्धि वाला छात्र किसी भी नवीन ज्ञान को शीघ्रता एवं सरलता से सीख लेता है तथा मंद बुद्धि वाले छात्रों को नवीन ज्ञान सीखने में काफ़ी कठिनाइयाँ आती हैं। तो जो बच्चे तीव्र बुद्धि वाले होते हैं तो बुद्धि बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है अधिगम में। तो जिन बच्चों की बुद्धि तीव्र होती है वो चीज़ों को जल्दी सीखते हैं और जिन बच्चों की बुद्धि मंद होती है वो नवीन ज्ञान को सीखने में काफ़ी कठिनाइयाँ उनके लिए आती हैं। तीव्र बुद्धि वाले बालकों को सामान्य मंद बुद्धि वाले छात्र के साथ सीखने में बाधाएँ आती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, इसीलिए आज के जो जो परिवेश है आज का, उसमें मनोविज्ञान के शिक्षा एक शिक्षक के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। ऐसा नहीं है कि केवल शिक्षक के लिए ही मनोविज्ञान की शिक्षा महत्वपूर्ण है, समाज में हर उस वर्ग के लिए महत्वपूर्ण है जो समाज में रहता है, क्योंकि सब बिना मनोविज्ञान के आप किसी की मनोदशा से परिचित नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखें, जो शिक्षक है वो बालक के में जो उसकी बुद्धि है उसी के हिसाब से व्यक्तिगत भिन्नता के आधार पर शिक्षा देने का प्रयास करता है, जिससे कि जो तीव्र बुद्धि वाले बालक हैं उनको सामान्य बुद्धि वाले बालकों के साथ सीखने में बाधा ना हो। अब हम देखते हैं नंबर सी है शिक्षार्थी का शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य। तो दोस्तों यहाँ पर देखें शारीरिक एवं जो शिक्षार्थी का शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य है, मानसिक दृष्टि से स्वस्थ बच्चे सीखने में रुचि लेते हैं और उनमें थकान भी कम होती है। तो दोस्तों मानसिक जो थकान होती है, अगर बच्चा शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है तो उसको जो सीखने में या अधिगम में बहुत ही ज़्यादा बाधाएँ उत्पन्न होंगी उसके लिए। और मानसिक दृष्टि से स्वस्थ बच्चे सीखने में रुचि लेते हैं और उनमें थकान भी कम होती है। इसके विपरीत शारीरिक रूप से अस्वस्थ एवं मानसिक रूप से ग्रस्त बच्चों का भी किसी भी कार्य में मन नहीं लगता है, वे सोचने में रुचि नहीं लेते हैं। इस प्रकार शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया सही रूप से नहीं चल पाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कि कोई भी शिक्षार्थी अधिगम के लिए उसका स्वास्थ्य मानसिक और शारीरिक रूप से उसका जो स्वास्थ्य है वो सही होना चाहिए, तभी वो सही ढंग से शिक्षा प्राप्त कर सकता है, अधिगम कर सकता है। इसके विपरीत शारीरिक रूप से अस्वस्थ एवं मानसिक रूप से ग्रस्त बच्चों का किसी भी कार्य में मन नहीं लगता है, वे सोचने में रुचि नहीं लेते हैं। तो इस प्रकार शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया सही रूप से नहीं चलती है। तो जो बच्चे मानसिक और शारीरिक रूप से कमज़ोर होते हैं उनका अधिगम बहुत ही स्लो होता है। अब हम देखते हैं नंबर डी परिपक्वता। अधिगम की प्रक्रिया को बालक की शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता अधिक प्रभावित करती है।
तो यहाँ पर हम देखें परिपक्वता किसी भी बालक के शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता अधिगम को अधिक प्रभावित करती है। तो दोस्तों, बालक परिपक्वता का मतलब एक तरह से हो सकता है किसी भी चीज़ के लिए बालक कितना सीरियस होता है, वो चीज़ों को कितना समझता और सीखता है। तो छोटी कक्षाओं में बालक की मांसपेशियों को मजबूत बनाने की ओर ध्यान केंद्रित किया जाता है ताकि वे कलम, किताब आदि को पकड़ना सीख जाएं। तो दोस्तों, मांसपेशियों में एक तरह से उसको छोटी छोटी एक्टिविटी के माध्यम से उसको चीज़ों को सीखने के लिए प्रेरित किया जाता है। उन्हें व्याकरण और पहाड़े आदि का ज्ञान भी इसी दृष्टि से कराया जाता है। बहुत सी चीज़ें बालक तभी सीख पाता है जब उसमें परिपक्वता आ जाती है। तो दोस्तों, मैच्योरिटी तो किसी भी क्लास के लिए मैच्योरिटी मस्ट है। वो जिस कक्षा के लिए एलिजिबल है उसी कक्षा में वो पढ़ सकता है। अगर वो छोटा बालक है, उसको उच्च कक्षा की पुस्तकें दे दी जाएं तो शायद उसके लिए पॉसिबल नहीं है पढ़ना, क्योंकि अभी वो उस योग्य नहीं है, उसकी जो शारीरिक मानसिक परिपक्वता है वो उस योग्य नहीं है। तो इसीलिए परिपक्वता अधिगम में बहुत ही महत्वपूर्ण कारक हम कह सकते हैं। अब हम देखते हैं नंबर ई, अभिप्रेरणा का स्तर। सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा का महत्वपूर्ण योगदान है। यदि बालक को किसी नवीन ज्ञान अथवा कार्य को सीखने के लिए प्रेरित नहीं किया जाता है तो वह इस प्रक्रिया में रुचि नहीं लेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें एक शिक्षक शिक्षक की अपने शिक्षण में ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि वो अपने शिक्षण के माध्यम से, शिक्षण कौशल के माध्यम से किस तरह से अपने छात्रों को मोटिवेट करे, अभिप्रेरित करे कि वो चीज़ों को सीखने के लिए उनके अंदर इच्छा, लालसा जागृत हो और वो चीज़ों को सीखें। तो अभिप्रेरणा से सीखने की इच्छा प्रबल हो जाती है और साथ ही अभिप्रेरणा उत्पन्न करने के लिए आवश्यक है कि बच्चों को उसके लक्ष्य स्पष्ट कर दिए जाएं। तो दोस्तों, यहाँ पर बात करें, जब छात्रों का लक्ष्य स्पष्ट होगा तो वो अभिप्रेरित होकर चीज़ों को सीखने के लिए तैयार होंगे। अब हम देखते हैं नंबर एफ है सीखने का समय। यदि बालक लगातार अधिक समय तक कार्य करता है तो वह थकान का अनुभव करने लगता है। थकान के समय अधिगम प्रक्रिया में अवरोध आ जाता है। समय विभाग चक्र बनाते समय भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बालक को थकान कम से कम हो। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें, अगर समय सारणी में कोई भी सब्जेक्ट्स जो थकान के अनुसार या बच्चों की मेंटलिटी, एक तरह से हम कह सकते हैं उनकी जो मानसिक क्षमता है, मेंटल एबिलिटी जिसे हम कहते हैं, अगर उन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर नहीं बनाया जाता है तो कहीं ना कहीं जो बच्चों का अधिगम होगा वो सही ढंग से नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए जो बीच-बीच में आसान सब्जेक्ट्स की समय सारणी रहती है कि बच्चे थोड़ा सा रिलैक्स होकर के भी पढ़ें और उन्हें चीज़ें समझ में आए, उनका अधिगम अच्छे ढंग से हो। तो सीखने का समय भी बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है अधिगम के लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों आपके लिए हम टेलीग्राम चैनल पर बीएड क्लासेस के नाम से सारे वीडियोज की लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं और साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में आपके चारों कंपलसरी पेपर की लिंक मिल जाती है। तो दोस्तों इसी तरह से आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, आप किसी भी माध्यम से पढ़िए, हमें बहुत खुशी होगी कि आप अपनी पढ़ाई को अच्छे ढंग से एंजॉय करके पढ़ रहे हैं। क्योंकि आपका तो मेन लक्ष्य टीचर बनना है, तो उसके लिए आप आज ही से अपने आप को प्रिपेयर करिए और छोटे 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 टॉपिकों को अच्छे ढंग से पढ़ा करिए, जिससे कि आपके आगे आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी आपके बीएड में कोर्सेज हैं, चारों कंपलसरी पेपर और जो भी आपके टीचिंग सब्जेक्ट्स हैं, उनसे संबंधित जो भी क्वेश्चन आपको आए वो आपका कहीं भी फंसे ना, उसमें आप अच्छे से क्लियर हर चीज़ें क्लियर करके रखिए और साथ ही आप अभी से ही कॉम्पिटिटिव एग्जामों के लिए तैयार करिए, अपने आप को प्रिपेयर करिए। आपको अपनी डिग्री में तो अच्छे मार्क्स लाने ही हैं जो आप बीएड के लिए अपनी इतनी मेहनत कर रहे हैं, साथ ही आपको अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, जैसा कि दोस्तों आजकल आप जानते हैं कि 2011 से लेकर के अभी तक जो शिक्षक की वैकेंसियाँ आती हैं उसमें कितना ज़्यादा कंपटीशन हो गया है। तो अभी से आप अपने आप को प्रिपेयर करिए कि हमें अपने लिए एक सीट सुरक्षित करनी है, अपना और अपनों का सपना पूरा करना है। तो दोस्तों इसी तरह से मेहनत करिए, स्वस्थ रहिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, हमेशा खुश रहने की कोशिश करिए। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।